SUPREME COURT ने बॉम्बे हाई कोर्ट के उस विवादास्पद फैसले को रद्द कर दिया जिसमें कहा गया था कि यौन अपराधों से बच्चों के संरक्षण अधिनियम या POCSO के तहत यौन उत्पीड़न के अपराध के लिए SKIN-TO-SKIN touch आवश्यक है। न्यायमूर्ति उदय उमेश ललित, न्यायमूर्ति एस रविंद्र भट्ट और न्यायमूर्ति बेला एम त्रिवेदी की पीठ ने उच्च न्यायालय के फैसले के खिलाफ अटॉर्नी जनरल, राष्ट्रीय महिला आयोग और महाराष्ट्र राज्य द्वारा दायर अपीलों में फैसला सुनाया। अदालत ने कहा कि ये नहीं कहा जा सकता कि कपड़े के ऊपर से बच्चे को स्पर्श यौन शोषण नहीं है। ऐसी परिभाषा बच्चों को शोषण से बचाने के लिए बने POCSO act के मकसद को ही खत्म कर देगी। सत्र अदालत ने व्यक्ति को POCSO अधिनियम और आईपीसी की धारा 354 के तहत अपराधों के लिए 3 साल के कारावास की सजा सुनाई थी। बॉम्बे हाईकोर्ट की नागपुर बेंच ने यौन उत्पीड़न के एक आरोपी को ये कहते हुए बरी कर दिया था कि नाबालिग के निजी अंगों को SKIN-TO-SKIN संपर्क के बिना छूना या टटोलना POCSO act के तहत नहीं आता। अब उच्चतम न्यायालय ने हाईकोर्ट के इस फैसले को बदलते हुए बड़ा फैसला सुनाया। न्यायमूर्ति बेला त्रिवेदी, जिन्होंने फैसले के ऑपरेटिव हिस्से को पढ़ा, उन्होंने कहा कि POCSO की धारा 7 के तहत स्पर्श या शारीरिक संपर्क को सीमित करना बेतुका है और अधिनियम के इरादे को नष्ट कर देगा, जो बच्चों को यौन अपराधों से बचाने के लिए बनाया गया है। फैसला सुनाते हुए कोर्ट ने कहा कि कानून को ऐसी व्याख्या देनी होगी जो कानून के मकसद को विफल करने की बजाय उसे प्रभावित करे। सुनवाई के दौरान न्यायमूर्ति ललित ने कहा, मुझे लगता है कि ये पहली बार है जब अटॉर्नी जनरल ने आपराधिक पक्ष के फैसले को चुनौती दी है। साथ ही ये पहली बार है जब भाई और बहन ने एक दूसरे का विरोध किया है। वरिष्ठ अधिवक्ता सिद्धार्थ लूथरा वरिष्ठ अधिवक्ता गीता लूथरा के भाई हैं। जहां सिद्धार्थ लूथरा आरोपी के पक्ष में अपने विचार रखने के लिए एमिकस क्यूरी के रूप में पेश हुए, वहीं गीता लूथरा ने राष्ट्रीय महिला आयोग का प्रतिनिधित्व किया, जो उन पक्षों में से एक थी जिन्होंने विवादास्पद उच्च न्यायालय के फैसले के खिलाफ अपील दायर की थी। सुनवाई के दौरान सिद्धार्थ लूथरा ने कहा कि धारा 7 में शब्द यौन इरादा और शारीरिक संपर्क है, इसलिए यौन इरादे के लिए शारीरिक संपर्क की आवश्यकता होती है। दूसरी ओर गीता लूथरा ने तर्क दिया कि स्पर्श और शारीरिक संपर्क पर्यायवाची हैं और उनकी व्याख्या में अंतर नहीं हो सकता है। मामले में एमिकस क्यूरी वरिष्ठ अधिवक्ता सिद्धार्थ दवे ने तर्क दिया कि SKIN-TO-SKIN टच की आवश्यकता नहीं है क्योंकि POCSO की धारा 7 में नग्न शब्द गायब है। उन्होंने प्रस्तुत किया कि जब दो व्याख्याएं संभव हैं तो बच्चों के अनुकूल व्याख्या की जानी चाहिए। लीगल एंड सोसाइटी की ओर से आरोपी का प्रतिनिधित्व करने वाले वरिष्ठ अधिवक्ता सिद्धार्थ लूथरा ने तर्क दिया कि धारा 7 को दूसरे भाग में संपर्क शब्द शारीरिक से पहले है, इसलिए यौन उत्पीड़न का अपराध गठित करने के लिए SKIN-TO-SKIN टच आवश्यक है।
27 जनवरी को तत्कालीन CJI SA Bobde की अगुवाई वाली पीठ ने POCSO की धारा 8 के तहत बरी होने के फैसले पर रोक लगा दी थी। पीठ ने 6 अगस्त को वरिष्ठ अधिवक्ता सिद्धार्थ दवे को मामले में एमिकस क्यूरी नियुक्त किया गया था। Bureau report, APN news.